आज हम complex number में exercise 5.2 को देखे गे तो उसके पहले ही सबसे पहले हम देखते हैं कि एक complex number का polar representation क्या होता है z equal to x plus i y इसको हम x को हम axis में लेते हैं और y coordinate को हम y axis पर लेते हैं और इसमें हम देखते हैं कि अगर हम z equal to r cos theta plus i sin theta लेके चलते हैं तो x के बराबर होता r cos theta के, y के के बराबर होगा r sin theta के तो दोनों का square करके add करेंगे तो r बराबर मिलेगा root x square plus y square इसको हम z का mapang कहते हैं और theta यहां पर kodang कहलाता है अब हमको यहां पर एक example लेके चलते हैं एक यहां समय से संक्यर दी हुई है इसको polar form में बजलना है तो इस z को हमने r cos theta plus i sin theta के रूम में represent किया तो 1 equal to 2 हो जाएगा r cos theta root 3 equal to r sin theta और दोनों का इसकर करेंगे तो हमको r equal to मिले का 2 जो कि इसका mapang है और cos theta और sin theta के मानों के आतार पे हमने देखा यह theta का मान phi by 3 होगा इसके हम कुछ exercise की कोसम करेंगी तो और clear हो जाएगा आपको यहाँ पर अब यह प्रस्टावाली है इसमें हमको mapang और kodang ज्याद करना है तो हम देखते हैं यहाँ पर z equal to दिया हुआ है minus 1 minus i root 3 इसको हमने माल लिया r cos theta plus i sin theta तो compare करने पर हम देखते हैं यह r cos theta equal to minus 1 r sin theta equal to minus root 3 अब हम दोनों का square कर भी जोड़ेंगे r square 2 हो जाएगा minus 1 का whole square minus root 3 का whole square equal to 4 this implies r equal to 2 तो हमको cos theta equal क्या मिल जाएगा minus 1 by 2 और sin theta equal to 2 मिलेगा हमको minus root 3 by 2 अब हम देखते हैं कि cos 180 plus 60 equal to minus cos 60 और minus cos 60 कितना होता है minus 1 by 2 इसी प्रकार sin 180 plus 60 equal minus sin 60 और minus sin 60 कितना होता है minus root 3 by 2 तो इसका मिल्दा होता है तो इसका मिल्दा होता है कि theta equal to यह आपका कोडांक है और r equal to आपका 2 है यह मापांक है इसी प्रकार से आपको question number 2 भी करना है अब हम आपका question 4 लेके चलते हैं 4 तो यहाँ z equal to दिया हुआ है minus 1 plus i equal to r cos theta plus i sin theta इसको लेके चलेंगे तो आपका r cos theta equal to हो जाएगा minus 1 r sin theta equal to plus 1 और r equal to हो जाएगा आपका minus 1 का whole square plus 1 का whole square equal to इसका root रहेगा root 2 तो r equal to आपका है root 2 ठीक है अब cos theta equal to कितना हो गया आपका minus 1 upon root 2 और sin theta equal to कितना हो गया 1y root 2 sin इसका मनलब आपका theta equal to है 180 minus 45 कितना हो जाएगा 135 इसका मनलब z equal to आपका है r cos theta plus i sin theta यहाँ पर r का मान रख देंगे root 2 और cos 135 plus i sin 135 यह आपका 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 हो गया इसी प्रकास से बाकी question भी करने ही कोज़र करेंगे अपका है